मेरा बाई चानू ओलम्पिक में मेडल जितने वाले भारत की दूसरी वेट लिफ्टर बन गई है उन्होंने टोक्यो ओलम्पिक 2020 में उन्चास किलो ग्राम उवर्ग में रजक पदक जीता है मेरा बाई चानू से पहले 2020 के सिड्नी ओलम्पिक में कर्णा मले स्वरी ने कांश पदक जीता था मेरा बाई चानू का जन्म आठ अगस्त 1994 को मरीपूर के निगपैंक काचिंग गाउं में हुआ था मेरा बाई का सपना तिरंदाजी करने का था लेकिन कि नहीं कारणों से उन्होंने वेट लिफ्टिंग को अपना करियर चुनना पड़ा मरीपूर से आने वाली मेरा बाई चानू का जीवन शंखर से भरा रहा है मेरा बाई का बच्पन पहार से जलावन की लकडिये बिनते पिता है वो बच्पन से ही भारे वजन उठाने की मास्टर रही है बताते हैं कि मीरा बाई बच्पन में तिरंदाज यानि की आर्शर बनना चाहती थी लेकिन कच्छा आठ तक आते आते उनका लक्षी बदल गया दरसल कच्छा आठ की किताब में मशहूर वेटलिफ्टर कुंजरानी देवी का जीक था बतादे कि इंफाल के ही रहने वाली कुंजरानी भारती वेटलिफ्टर कुंजरानी से ज्यादा मेडल नहीं जीत पाई बस कच्छा आठ में तेह हो गया कि अब तो वज़न ही उठाना है इसके साथ ही शुरू हुआ मीरा बाई का करियर मिरा बाई की मेनत आखिरकार रंग लाई जब उन्होंने 2014 में ग्लास गो कॉमन वेल्ट गेम्स में 48 किलो भार वर्ग में उन्होंने भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता लगतार अच्छा पदर्शन करने की बदलत उन्होंने रियो ओलंपी के लिए क्वालिफाइग कर लिया गया था हाला के रियो में उनका पदर्शन उविदों के मुताबिक नहीं रहा था वह क्लीन एंड जर्क के तिन परियाशों में भार उठानों में नाकामियाब रहे थ जो कॉम्पटिशन रिकॉर्ड था, 2018 में एक बार फिर कॉमन वेल्थ गेम्स में मीराबाई चानों ने गोल्ड मेडल जीत कर अपनी स्रेष्ट था साबित की, मीराबाई 2021 ओलंपी के लिए क्वालिफाइग करने वाली एक लवती भारती बेट लिफटर हैं, उन्होंने एस् तो नईस किलोग्राम का भार उठाया था, नियुजरूम से, नियुजलाइग कर लिए